Hello friends, welcome to my channel Spirit Education. This is Sujata. Friends, हम vocab सीख रहे हैं। vocab में हम सिनोनिम Antonyms के वर्ड्स कर रहे हैं। क्लास इंपॉर्टेंट है, स्टार्ट करते हैं क्लास को। Let's start. आज का हमारा वर्ड है एबो एब्रोगेट। एब्रोगेट हमारा वर्ड है आज का और पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है एब्रोगेट। इसका मीनिंग होता है अभिनिषेध करना, एंड करना, किसी चीज़ का समाप्त कर देना। ओके फ्रेंड, एब्रोगेट इंपॉर्टेंट है सभी वर्ड्स, ध्यान जरूर दीजिएगा और नोट डाउन भी करते रहिएगा नोटबुक में। इसका मीनिंग होता है to end a law, agreement or custom formally. To end a law, agreement or custom formally, किसी लॉ का, एग्रीमेंट का या रीति रिवाज का अंत करना। ओके फ्रेंड, लॉ का, एग्रीमेंट का, कानून का, एग्रीमेंट का जो समझौता होता है या रीति रिवाजों का फॉर्मली अंत कर देने के लिए वर्ड आता है एब्रोगेट। टू अवॉइड समथिंग, किसी चीज़ से बचना, कोई चीज़ होती है उससे बचने के लिए टू कैंसिल कर देना, रद्द कर देना, बाई एन अथॉरिटी, किसी अथॉरिटी के द्वारा रद्द कर देना, कैंसिल करना, उसके लिए वर्ड आता है एब्रोगेट। I hope आपको मीनिंग क्लियर हो गया होगा। और सिनोनियम देख लेते हैं इसके, एबोलिस, एबोलिस, एनुअल, दोनों वर्ड इंपॉर्टेंट हैं, कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। एबोलिस समाप्त करना, एनुअल अंत करना। और A double N U L spelling पर जरूर ध्यान दीजिएगा। A double N U L annual का मीनिंग होता है अंत करना। और अगर A double N U A L, अगर हम यू के बाद इसमें एल ऐड कर देते हैं तो इसका मीनिंग हो जाता है एनुअल, वार्षिक। ओके फ्रेंड, तो स्पेलिंग पर जरूर ध्यान दीजिएगा, बट बहुत अच्छा है और कई बार एग्जाम में पूछा गया है। एंटोनियम है कंटिन्यू, अप्रूव, रिटेन, जारी रखने के लिए वर्ड आता है कंटिन्यू, अप्रूव, रिटेन, ये इसके एंटोनियम हुए। एबोलिस, एनुअल सिनोनियम हुआ एब्रोगेट का, और एंटोनियम हुए continue, approve, retain. I hope words clear हो गए होंगे और मीनिंग भी आपको। नेक्स्ट वर्ड पर मूव करते हैं, एब्सीजन। एब्सीजन हम इसको प्रोनाउंसिएशन में बोलेंगे एब्सीजन, और पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है, इसका मीनिंग होता है अलग होना, अलगाव के लिए वर्ड आता है एब्सीजन, और इसका मीनिंग होता है फॉलिंग ऑफ, अलग होना, गिरना, जो नेचुरली अलग होता है, नेचुर नेचुरल अलग होता है, उसके लिए वर्ड आता है एब्सीजन। आप इसको याद ऐसे रख सकते हैं, सीजन, सीजन आता है, जब सीज़न आता है तो हर सीज़न एक अलग अपना महत्व रखता है, हर सीज़न की अपनी इम्पोर्टेंस होती है। और जब सीज़न आता है तो गर्मी में क्या आता है, जब सीजन आता है गर्मी का, तो समर का सीजन में जब पेड़ होते हैं, ट्री होते हैं, उनकी जो लीव्स होती हैं वो स्वतः गिर जाती हैं, डेड लीव्स। ओके फ्रेंड, तो उनकी डेड लीव कैसे होती हैं, वो स्वतः गिर जाती हैं, नेचुरल गिर जाती हैं। उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, उस पोजीशन को हम क्या कहते हैं, एप सीजन। सीजन के अकॉर्डिंग जब डेड लीव्स होती हैं वो पेड़ की स्वतः गिर जाती हैं, राइप फ्रूट होते हैं वो गिर जाते हैं फ्रेंड्स। तो अब जब स्प्रिंग सीजन आता है तो वो अपने आप आने लगती हैं स्प्रिंग सीजन में उनकी लीव्स। ओके फ्रेंड, तो एक समय आता है पतझड़ का, उस सीजन को हम पतझड़ बोलते हैं हिंदी में। तो उसको, उसमें क्या होती हैं, डेड लीफ गिर जाती हैं। तो आप इसको सीजन से हिंट लगा कर याद कर सकते हैं। फॉलिंग ऑफ, अलग होना, जो नेचुरली अलग होती है कोई चीज़, उसके लिए वर्ड आता है abscission. Okay friend, I hope आपको क्लियर हो गया होगा अच्छे से। सिनोनियम है इसका रिमूवल, कटिंग ऑफ, काट देना, छाट देना किसी चीज़ को, रिमूवल दूर कर देना, दूर हो जाना के लिए वर्ड आता है रिमूवल। ये इसके सिनोनियम हुए। एंटोनियम हुआ attach, join. Okay friend, next word है हमारा एब्सकॉन्ड। एब्सकॉन्ड वर्ड आता है भागने के लिए, फरार हो जाने के लिए वर्ड आता है, अलग हो जाने के लिए, जैसे डिपार्ट भाग जाना, फरार हो जाना, उसके लिए वर्ड आता है abscond. Abscond part of speech में वर्ब है और कई बार एग्जाम में पूछा गया है, वर्ड इंपॉर्टेंट है। टू डिपार्ट भाग जाना, एस्केप फ्रॉम कस्टडी, कस्टडी से फरार हो जाना। सिनोनियम है इसके hide, depart, run away, flee. Okay friend, hide, depart, run away, flee, ये इसके सिनोनियम हुए। और एंटोनियम देख लेते हैं। अराइव पहुंचने के लिए आता है, स्टे के लिए स्टे, रीअपियर दोबारा दिखाई देना, रिमेन, बी प्रेजेंट उपस्थित होना, ये इसके एंटोनियम हुए। Okay friend, arrive, stay, reappear, remain, be present. और हमारा नेक्स्ट वर्ड है एब्सोल्यूट। एब्सोल्यूट वर्ड आता है जो कंप्लीट होता है, पूर्ण होता है, उसके लिए वर्ड आता है एब्सोल्यूट। एब्सोल्यूट का पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है और इसका मीनिंग होता है वेरी ग्रेट, जो बहुत महान होता है, टू द लार्जेस्ट वैल्यू, जो बहुत वैल्यू रखता है, डिग्री पॉसिबल में वैल्यू रखता है। मीनिंग हुआ perfect in quality and nature, जो नेचर और क्वालिटी में परफेक्ट होता है, पूर्ण होता है, कंप्लीट होता है। और लूज फ्रॉम एनी लिमिटेशन, जो किसी भी लिमिटेशन से लूज होता है, फ्री होता है। ओके फ्रेंड, कोई बाध्य नहीं होता। और सिनोनियम देख लेते हैं हम इसके, अनकंट्रोल्ड, अनरेस्ट्रिक्टेड और ऑथोरिटेटिव, ऑथोरिटेटिव, ऑटोक्रेटिक इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, मार्क करिएगा वर्ड को। अनकंट्रोल्ड, अनरेस्ट्रिक्टेड, ऑथोरिटेटिव और ऑटोक्रेटिक, ये इसके सिनोनियम हुए। और एंटोनियम देख लेते हैं, accountable, limited, responsible. Okay friend, जो रेस्पॉन्सिबल होता है, लिमिटेड होता है, अकाउंटेबल होता है, ये इसके क्या हुए, एंटोनियम हुए। ऑटोक्रेटिक वर्ड है एक इम्पोर्टेंट है और इसको हम एक्सप्लेन करते हैं, देखते हैं क्या क्या है ये word. Autocratic part of speech, autocratic part of speech में एडजेक्टिव है। ऑटो का मीनिंग ही होता है सेल्फ, जो एक तंत्र होता है, सेल्फ होता है, उसको हम ऑटोक्रेटिक बोलते हैं, निरंकुश बोलते हैं हिंदी में। Relating to a ruler who has absolute power, एक रूलर से संबंधित जो एक एब्सोल्यूट पावर रखता है, जो कंप्लीट पावर रखता है, पूर्ण सत्ता रखता है, उसके लिए वर्ड आता है ऑटोक्रेटिक, निरंकुश, एक तंत्रवादी जो होता है। यूजेस देख लेते हैं। Hitler wanted the absolute power. Hitler, Hitler को तो आपने सुना ही होगा, हिटलर का नाम। Hitler wanted the absolute power. Hitler एक पूर्ण सत्ता चाहता था, हिटलर पूर्ण सत्ता चाहता था। ओके फ्रेंड, तो आई होप आपको सभी वर्ड्स क्लियर हुए होंगे और वर्ड सभी इंपॉर्टेंट हैं, इनको नोट डाउन करिएगा अपनी नोटबुक में। आई होप आप अपने प्रॉपर नोट्स तो कंप्लीट कर रहे होंगे। ओके फ्रेंड, और उनको रिवाइज भी कर रहे होंगे। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, लाइक करना नहीं भूलना। चैनल सब्सक्राइब कर लेना जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स, जिससे सभी इसका लाभ उठा सकें। ओके फ्रेंड, खुश रहें, मस्त रहें और ऐसे ही आगे बढ़ते रहें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching, take care, bye bye.